Hello my dear friends, कैसे हैं आप सब? बहुत बहुत स्वागत है आप सबका Om Kleem Krishnaya Namaha में। मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप लोगों के मैं कमेंट्स पढ़ती हूँ, जो लोग ये बताते हैं कि हमें बहुत फ़ायदा हो रहा है, हम रेमेडीज़ करते हैं, मंत्र जाप करते हैं और हमारे काम बन रहे हैं, हमारी लाइफ में पॉजिटिविटी आ गई है, बहुत हम खुश रहने लग गए हैं। तो ये सब चीज़ें पढ़ के सुन के मुझे बहुत अच्छा लगता है। आपको अगर अभी तक बेनिफिट नहीं मिले हैं तो आपको वेट करने की ज़रूरत नहीं है। मंत्रों को सुनते रहिए, रेमेडीज़ को करते रहिए। जब तक आप मंत्रों को सुनते रहेंगे, मंत्र जाप करते रहेंगे, लाइफ में कभी भी नेगेटिविटी नहीं आएगी। सारी आपके आसपास पॉजिटिव एनर्जी इकट्ठी हो जाएगी कि नेगेटिव एनर्जी के लिए कोई जगह ही नहीं बचेगी। तो इसीलिए मंत्रों को सुनते रहिए, मंत्रों का जाप करते रहिए जब भी आपको टाइम मिले। ऐसा नहीं है कोई फ़िक्स टाइमिंग नहीं होता। वैसे मॉर्निंग और इवनिंग में कहा जाता है पूजा का बेस्ट टाइम होता है, बट अगर आप मॉर्निंग या इवनिंग में टाइम नहीं निकाल सकते तो जब भी आपको टाइम मिले, रात को सोने से पहले, रात को सोने से पहले दस मिनट निकाल लो और मंत्रों को सुनो। आप देखोगे आपके दिन कैसे डे बाय डे आपकी लाइफ अच्छी होती जाएगी। ये चीज़ें स्टार्ट कर दो, बहुत फ़र्क पड़ेगा, बहुत फ़ायदा मिलेगा। मंत्र जाप भी एक तरीके का मेडिटेशन है। जिस तरीके से हमें आपने सुना होगा डॉक्टर्स भी बोलते हैं कि मेडिटेशन करो, आप स्ट्रेस से बाहर आओगे, एंग्जाइटी से बाहर आओगे, प्रॉब्लम से बाहर आओगे, आपकी थॉट्स पॉजिटिव होंगी। उसी तरीके से मंत्र भी ऐसे ही काम करते हैं, आपकी सारी नेगेटिविटी को दूर करते हैं और पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट करते हैं आपकी लाइफ में। ये चीज़ें ज़रूर स्टार्ट करो, आपको खुद ही फील होगा कि कितना चेंज आ गया है लाइफ में। आज जो मैं आपको एक पार्ट के बारे में बताऊंगी, इतना माइंड ब्लोइंग पार्ट है, इतना ज़बरदस्त पार्ट है। मैं इसको बहुत टाइम से कर रही हूँ, मैं इसको डेली करती हूँ पार्ट को, और मुझे इतना बेनिफिट मिला है इससे कि मैं इसको छोड़ती नहीं हूँ। इतने ज़्यादा चमत्कारी रिजल्ट्स हैं इस बजरंग बाण के पार्ट से। बजरंग बाण का पार्ट कहा जाता है कि दुर्भाग्य को दूर करता है। अगर आपकी लाइफ में कोई दुर्भाग्य चल रहा है, आप कोई अच्छे मतलब कोई हैप्पी ओकेजन आता ही नहीं है लाइफ में, हमेशा कुछ ना कुछ टेंशन चलती रहती है, एक टेंशन ख़त्म नहीं होती दूसरी स्टार्ट हो जाती है, ये सब चीज़ें अगर आप फेस कर रहे हो तो बजरंग बाण का पार्ट स्टार्ट कर दो। ज़िंदगी पलट जाती है। ये बिल्कुल, ये मैं बिल्कुल सही बता रही हूँ आपको कि ज़िंदगी पलट जाती है जो लोग भी इसका पाठ डेली करते हैं। इतना ज़्यादा ये चमत्कारी है। हनुमान जी सारी प्रॉब्लम्स दूर कर देते हैं लाइफ की, दुर्भाग्य दूर करते हैं, सारे कष्ट संकट दूर करते हैं, बीमारियों को दूर करते हैं। हर युग में हनुमान जी का एक स्थान है, ये तो सबको पता ही है। और हर युग में उन्होंने अपने भक्तों का कल्याण किया है। कलयुग के समय में भी हनुमान जी अपने भक्तों के हर संकट से रक्षा करते हैं और उनकी हर समस्या का समाधान करते हैं।
जिस पर हनुमान जी की कृपा रहती है उस पर माता पार्वती, भगवान शिव, लक्ष्मण, प्रभु श्री राम एवं माता सीता की भी कृपा रहती है। हनुमान जी की कृपा पाने के लिए लोग हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं। साथ ही अगर आप हनुमान चालीसा के साथ साथ बजरंग बाण का पाठ भी करोगे तो आपको अपने जीवन की सभी समस्याओं से मुक्ति मिल जाएगी। अब सारी चीज़ें आपको डिटेल में बताती हूँ कि इसका पाठ करने से, बजरंग बाण का पाठ करने से आपको लाइफ में क्या-क्या चीज़ें मिलेंगी। सबसे पहले दुर्भाग्य दूर होगा। दुर्भाग्य एक ऐसी चीज़ है जो लाइफ में आगे नहीं बढ़ने देता। आप, आप जितना मर्जी हार्डवर्क कर लो, कुछ भी कर लो, लेकिन अगर आप, आपके, आपका भाग्य अच्छा नहीं है, दुर्भाग्य जुड़ा हुआ है आपके साथ, तो आपको लाइफ में कभी भी सक्सेस नहीं मिलेगी। पैसे आएंगे नहीं, आएंगे तो टिकेंगे नहीं, बीमारियों पे खर्चे होते रहेंगे, घर बनेगा नहीं, किरायों पे लोग धक्के खाते रहते हैं, या बहुत सारी प्रॉब्लम होती है, जॉब नहीं मिलती, अगर मिलती भी है तो छूट जाती है, पैसे नहीं आते कहीं से, कोई ना कोई घर में बीमार रहता है, थोड़े बहुत जो भी पैसे आते हैं वो बीमारियों में लग जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें किस वजह से होती हैं? क्योंकि दुर्भाग्य आपके साथ जुड़ा हुआ है। जब दुर्भाग्य आपके, आपका पीछा नहीं छोड़ता जब तक, तब तक सौभाग्य की प्राप्ति नहीं होती। तो बजरंग बाण का पाठ ट्यूसडे से स्टार्ट करके आप डेली इसको, इसका पाठ करना स्टार्ट कर दीजिए और फिर देखो कितना आपको चमत्कारी इसके फ़ायदे मिलते हैं। जो दुर्भाग्य बहुत टाइम से आपके पीछे पड़ा हुआ है, बहुत दूर भागेगा आपसे। दूसरा इसका फ़ायदा है मांगलिक दोष से निवारण मिलता है। अगर आपकी कुंडली में मांगलिक दोष है, उससे क्या होता है, विवाह में परेशानियां आती हैं, शादी होती नहीं है, हो, हो भी जाती है तो टिकती नहीं है, लड़ाई झगड़े होते हैं, डाइवोर्स तक की नौबत आ जाती है। अगर ऐसी चीज़ें हैं तो आपने क्या करना है, हर मंगलवार को या आप डेली करो, मंगलवार से स्टार्ट करके डेली बजरंग बाण का पाठ करो। अगर नियम पूर्वक करेंगे, बिल्कुल श्रद्धा विश्वास के साथ करेंगे, तो मांगलिक दोष का बहुत जल्दी निवारण होगा। क्योंकि हनुमान जी सब संकट दूर करते हैं। जो मांगलिक दोष है, जो मंगल, अगर आपकी कुंडली में मंगल अच्छी पोजीशन में नहीं है, मंगल खराब है, उसकी वजह से जो लाइफ में प्रॉब्लम आती है वो भी हनुमान जी दूर करते हैं। तो इसीलिए बजरंग बाण का पाठ मंगलवार से ज़रूर शुरू कर दीजिए। राहु केतु के बुरे प्रभावों से भी मुक्ति मिलती है। अगर आपकी कुंडली में राहु की महादशा चल रही है या केतु की महादशा चल रही है, या इनकी अगर दृष्टि है, किसी अच्छे ग्रह पे भी दृष्टि है, तो भी ये काम नहीं बनने देते। अनेक कष्टों का सामना करना पड़ता है अगर राहु केतु की महादशा हो। तो बजरंग बाण का पाठ सबसे ज़्यादा फ़ायदा देता है। दुर्भाग्य दूर करने के लिए, मांगलिक दोष दूर करने के लिए, राहु केतु के दोष अगर कुंडली में हैं वो दूर करने के लिए। अगर आपको नहीं पता कि कुंडली में है भी या नहीं, तब भी आप बजरंग बाण का पाठ करना शुरू कर दो, लाइफ की बहुत सारी प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी।
<clears throat> ग्रह दोष निवारण के लिए अगर कुंडली में कोई भी ग्रह आपकी ख़राब स्थिति में है, जिसकी वजह से बहुत आपको प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ रही हैं, कई बार क्या होता है कि हम अपनी तरफ से बहुत अच्छा करते हैं लेकिन फिर भी आगे नहीं बढ़ पाते, क्योंकि हमारे जो कई प्लैनेट्स होते हैं वो आगे नहीं बढ़ने देते, वो हमारे काम नहीं बनने देते, रुकावटें डालते हैं जीवन में, नेगेटिविटी लेके आते हैं। तो बजरंग बाण का पाठ अगर आप करेंगे डेली, ट्यूसडे से स्टार्ट करके दिया जलाकर, तो आपको कोई भी ग्रह परेशान नहीं कर पाएगा, कोई भी दोष आपकी कुंडली में आपको परेशान नहीं कर पाएगा, बुरे प्रभावों से आपको मुक्ति मिलेगी। कोई भी अगर आपका ग्रह दोष है, उसके जितने भी बुरे प्रभाव हैं जो वो आपकी लाइफ में आपकी लाइफ में भेज रहा है, उन चीज़ों से आपको मुक्ति मिलेगी। बजरंग बाण का पाठ प्रोटेक्ट करेगा उन चीज़ों से। आपने करना क्या है, एक एक चीज़ मैं आपको बताती हूँ। पाठ करने से पहले आपने क्या करना है, एक दिया लेना है, मिट्टी का दिया ले सकते हैं, उसमें तिल का तेल डालना है आपने, सुगंधित तिल का तेल डालना है और अपनी लंबाई के बराबर, अपनी ठीक है हाइट के बराबर आपने कलावा लेना है और उसकी बाती बनानी है। हाइट के बराबर कलावा ले लिया और उसकी बाती बना के उस दिए में डाल के और उस दिए को आपने जला लेना है। जब तक आप पाठ करोगे आपने उस दिए को जला के पाठ करना है। उसके साथ साथ कोई भी अगरबत्ती वगैरह ज़रूर जलाएं, क्योंकि अगरबत्ती का जो धुआं होता है वो आपकी आसपास के एनवायरनमेंट को, आपके घर के वातावरण को शुद्ध करता है। तो पहले घर के वातावरण को शुद्ध करना बहुत ज़रूरी है। इसलिए मैंने कई बार आपको बताया होगा कि कपूर और लौंग जला के करें। वो मैं इसलिए बोलती हूँ ताकि पहले आपके घर से नेगेटिविटी दूर हो जाए, फिर उसके बाद आप कोई भी पाठ पूजा करेंगे तो उसके बेनिफिट बहुत जल्दी मिलते हैं। जब तक नेगेटिविटी दूर नहीं जाएगी, जो भी पाठ पूजा कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, तो उसके जो बेनिफिट्स हैं, उसकी जो पॉजिटिव एनर्जीज़ हैं, वो पास में नहीं आ पाएंगी। इसलिए नेगेटिविटी को दूर करना पहले बहुत ज़रूरी है। जो भी घर में अशुद्ध वातावरण होता है, अपवित्र वातावरण होता है, उसको पवित्र करना, शुद्ध करना बहुत ज़रूरी होता है। इसीलिए आपने देखा होगा जब भी पूजा होती है, कहीं भी मंदिरों में भी धूप अगरबत्ती जलाई जाती है, ठीक है, आरती की जाती है, तो उसमें भी कपूर डाला जाता है। तो ये चीज़ें ज़रूर करें, पहले अपने घर का वातावरण बिल्कुल शुद्ध करें और फिर पाठ पूजा करने के लिए बैठेंगे तो आपको इसके रिज़ल्ट्स बहुत जल्दी मिलेंगे, बहुत जल्दी इसका फ़ायदा मिलेगा। अगर घर में कोई बीमार रहता है, बहुत ज़्यादा लंबे टाइम से कोई बीमार है, दवाइयाँ नहीं लग रही हैं, तो बजरंग बाण का पाठ बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद माना गया है बीमारियों को दूर भगाने के लिए। आपने क्या करना है, अगर कोई बंदा बीमार है, किसी की बीमारी को ठीक करने के लिए आप ये पाठ कर रहे हो, तो 21 पान के पत्तों की माला भी हनुमान जी को ज़रूर चढ़ा के आएँ और ये कामना के साथ कि उनकी तबीयत ठीक हो जाए, जो भी घर में बीमार है उनका नाम लेके बोलें कि उनकी हेल्थ अच्छी हो जाए। और पान, इक्कीस पान के पत्तों की माला के साथ साथ एक घी का दिया भी वहाँ ज़रूर जला के आएँ। इससे उस, उसकी हेल्थ में बहुत जल्दी सुधार आएगा। और ये चीज़, ये आप रेगुलरली करते रहें, ट्यूसडे सैटरडे ट्यूसडे सैटरडे अगर आप ये करते रहेंगे, पान के पत्तों की माला और दिया जला के आते रहेंगे, तो उससे क्या होगा, बहुत जल्दी हेल्थ में सुधार आना शुरू हो जाएगा जो भी इंसान बीमार है। तो ये ज़रूर करिए, बहुत ज़्यादा चमत्कारी है ये। अगर किसी भी कारण से घर में आपके वास्तु दोष है, कई बार कंस्ट्रक्ट करवाते हैं घर लेकिन वास्तु का ध्यान नहीं रखते तो वास्तु दोष आ जाता है घर में, बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती हैं, डेली कुछ ना कुछ नई प्रॉब्लम खड़ी हो जाती है वास्तु दोष के कारण। तो अब घर तो चेंज नहीं करवा सकते या दोबारा तोड़ के नहीं बनवा सकते। ऐसी सिचुएशन में बजरंग बाण का पाठ आपको बहुत फ़ायदा देगा, हर तरीके का वास्तु दोष दूर होगा इससे, ठीक है। तो ये ज़रूर करिए। इसके साथ साथ अगर कपूर और लौंग का धुआं देंगे घर में तो उससे भी वास्तु दोष से आपको बहुत जल्दी राहत मिलेगी। बजरंग बाण का पाठ शुरू करने से पहले अगर आप घर को पवित्र कर दें, धुआं दे दें घर में, तो नेगेटिविटी दूर होगी। और ऐसा माना जाता है, ऐसा देखा भी गया है कि ऐसे करने से घर में बहुत जल्दी पैसे आने शुरू हो जाते हैं, सारी रुकावटें दूर हो जाती हैं, हेल्थ अच्छी हो जाती है, <clears throat> वास्तु दोष भी दूर होता है। तो इसीलिए बजरंग बाण का पाठ ट्यूसडे से ज़रूर शुरू कर दें, वास्तु दोष दूर होगा। और घर में क्या करना है आपने, पंचमुखी हनुमान जी की मूर्ति स्थापित करें, ठीक है। इससे भी वास्तु दोष से मुक्ति मिलती है। अगर आपको पता है कि मेरे घर में वास्तु दोष है, घर में कोई ना कोई बीमार रहता है, घर में प्रॉब्लम्स आती हैं, पैसे नहीं टिकते, कोई कुछ ना कुछ ऐसा लगा रहता है, तो आपने क्या करना है, पंचमुखी हनुमान जी की मूर्ति ज़रूर स्थापित करें, डेली दिया वगैरह जलाएं, धूप जलाएं, घर में दिया जलाएं। तो इन सब चीज़ों से क्या होगा, पाठ पूजा करेंगे, मंत्र जाप करेंगे डेली घर में, वास्तु दोष दूर होगा, हर तरीके के दोष दूर होते हैं क्योंकि बहुत सारी पॉजिटिविटी अट्रैक्ट होती है।